झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची, झारखंड वार्षिक परीक्षा 22-23 कक्षा अष्टम के लिए मॉडल प्रश्न पत्र विषय गणित, समय एक घंटा, पूर्णांक 50, सामान्य निर्देश। कुल 50 प्रश्न होंगे। सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक एक अंक निर्धारित है। प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं। सही विकल्प का चयन कीजिए, गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटे जाएंगे। तो आइए बच्चों, हम लोग देखते हैं कौन-कौन से प्रश्न इसमें दिए गए हैं। सबसे पहला प्रश्न है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन है? जैसा कि बच्चों आप जानते हैं, पूर्ण संख्या जो है शून्य से शुरू होती है, शून्य एक दो तीन चार, इस प्रकार से पूर्ण संख्या जो सबसे छोटी है वह है शून्य। तो इसमें सही विकल्प है विकल्प दो। पाँच का व्युत्क्रम क्या होगा? तो जैसा कि हम लोग जानते हैं पाँच का व्युत्क्रम होगा एक बटा पाँच। तो यहाँ कौन सा विकल्प सही होगा? विकल्प चार। आगे प्रश्न संख्या तीन में दिया गया है उन्नीस का वर्ग क्या होगा, अर्थात उन्नीस गुना उन्नीस कितने होंगे। तो उन्नीस को उन्नीस से अगर हम लोग गुना करेंगे तो हमें प्राप्त होगा तीन सौ इकसठ, यानी कि विकल्प दो सही विकल्प है। प्रश्न संख्या चार में दिया गया है नौ सौ का वर्गमूल क्या होगा। तो बच्चों नौ सौ का वर्गमूल होगा तीस, यानी कि इसमें विकल्प एक सही विकल्प है। आगे हम लोग प्रश्न देखते हैं। बच्चों पांच नंबर का प्रश्न दिया गया है ग्यारह का घन कितना होगा। यहाँ ग्यारह का घन अर्थात ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह, यानी कि ग्यारह का क्यूब। तो यहाँ पर अगर आप ग्यारह गुने ग्यारह गुने ग्यारह करेंगे तो आपको प्राप्त होगा तेरह सौ इकतीस, अर्थात विकल्प तीन सही विकल्प है। आगे छह नंबर का प्रश्न है आठ बटा सत्ताईस का घनमूल क्या होगा। तो आठ बटा सत्ताईस का घनमूल आप अगर दो गुना दो गुना दो लिखेंगे तो ये आठ हो गया, और तीन गुना तीन गुना तीन करेंगे तो ये सत्ताईस हो गया, यानी कि यही इसका घनमूल है। तो इसमें दो बटा तीन आप इसका घनमूल लिखेंगे, यानी कि इसमें जो सही विकल्प है वह है विकल्प एक दो बटा तीन। आगे प्रश्न संख्या सात में दिया गया है पाँच फाइव का पावर क्यूब, तो पाँच का जो घात है तीन है, का सही मान क्या होगा। तो बच्चों इसमें भी आपको पाँच को तीन बार गुना करना है। पाँच को तीन बार अगर आप गुना करेंगे तो आपको प्राप्त होगा एक सौ पच्चीस, यानी कि विकल्प दो सही विकल्प है।
आगे बच्चों प्रश्न संख्या आठ में दिया गया है x to the power zero का मान क्या होगा। बच्चों आपको याद रखना है किसी भी संख्या का घात अगर ज़ीरो हो तो उसका मान हमेशा एक होगा, यानी कि विकल्प दो सही विकल्प है। आगे बच्चों प्रश्न संख्या नौ में दिया गया है एक संख्या ए बी का विस्तृत रूप है। तो यहाँ पर ए बी जो दिया गया है, यहाँ ए जो है वह और बी जो है यह इकाई है और बी जो है ए जो है दहाई है, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं टेन ए प्लस बी। तो यहाँ विकल्प दो इसका सही उत्तर है। आगे दस नंबर का प्रश्न है, कौन संख्या तीन से विभाज्य है। तो बच्चों तीन से विभाज्यता का जो शर्त है वो आपको याद होगा कि दिए गए संख्या के सभी अंकों का जोड़ अगर तीन से विभाज्य हो तो वह संख्या भी तीन से विभाज्य होगा। तो यहाँ जो पहली संख्या दिया गया है 120, 120 में एक जोड़ दो जोड़ शून्य को जोड़ेंगे तो हमें तीन प्राप्त होता है जो तीन से विभाज्य है, अतः यही इसका सही विकल्प है। आगे बच्चों ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्न में एक पदी व्यंजक कौन है। तो यहाँ पर हम लोग को याद रखना है कि जो भी व्यंजक दिया गया है अगर उसमें प्लस या माइनस या भाग का प्रयोग किया गया है तो वह जो है अलग-अलग पद हो जाएंगे। अगर उसमें किसी प्रकार का जोड़ घटाव या भाग का प्रयोग नहीं किया गया है तो वह जो है एक पदी व्यंजक होगा, यानी कि यह विकल्प दो यह सही विकल्प है। टू एक्स वाई एक पदी व्यंजक है। आगे बारह नंबर का प्रश्न है, माइनस टू एक्स वाई का संख्यात्मक गुणांक क्या है। तो बच्चों यहाँ जो है माइनस टू एक्स वाई में माइनस टू यह जो है सं, इसका संख्यात्मक गुणांक है, अतः इसमें विकल्प इसमें विकल्प दो सही विकल्प है। आगे प्रश्न देखते आगे बच्चों प्रश्न दिया गया है A square minus two A B plus B square का गुणनखंड होगा। तो जैसा कि बच्चों आपने पढ़ा है ए माइनस बी का whole square is equal to होता है A square minus two A B plus B square. तो ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर है इसको आप तोड़कर ए माइनस बी और ए माइनस बी लिख सकते हैं, यानी कि इसमें भी विकल्प दो ही सही विकल्प है। आगे बच्चों प्रश्न है x x square minus nine का गुणनखंड होगा। तो बच्चों एक्स स्क्वायर माइनस नाइन इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, देखिए बच्चों, इसको इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, x square minus three square, यानी कि यह जो है आपको याद होगा a square minus b square के फॉर्मूले में जैसा होता है ए प्लस बी और गुना ए माइनस बी, तो इसके अनुसार यह हो जाएगा x प्लस थ्री और x माइनस थ्री। तो यह जो है कहाँ पर दिया गया है x प्लस थ्री और x माइनस थ्री, यह जो है विकल्प एक में दिया गया है, अतः विकल्प एक सही विकल्प है। प्रश्न संख्या पंद्रह में हम लोग देखते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह में दिया गया है three x plus two is equal to five में x का मान क्या होगा। तो three x plus two is equal to five दिया गया है, तो हम लोग इससे क्या प्राप्त कर सकते हैं इस इक्वेशन से, three x is equal to five minus two और three x is equal to three और x is equal to three by three, इसको काट देंगे तो पता हमें क्या प्राप्त होगा, x is equal to one. तो यहाँ पर हम लोग कहाँ पर पाते हैं यह विकल्प, विकल्प एक में, यानी कि विकल्प एक सही विकल्प है। आगे प्रश्न संख्या सोलह को देखते हैं। तो बच्चों प्रश्न संख्या सोलह में दिया गया है तीन लगातार पूर्णांकों का योगफल 51 यानी कि इक्यावन है तो पूर्णांक होगा। तो बच्चों यहाँ जो विकल्प दिया गया है इसे हम लोग जोड़ के देखते हैं, पंद्रह जोड़ सोलह जोड़ सत्रह, इसको अगर हम लोग जोड़ेंगे तो होगा 48, यानी कि यह सही विकल्प नहीं है। इसके आगे दिया गया है सोलह सत्रह और अठारह, अगर हम इसे जोड़ते हैं तो होता है 51, यानी कि यह सही विकल्प है, यानी कि विकल्प दो सही विकल्प है। आगे बच्चों सत्रह नंबर का प्रश्न है, चालीस का कितना प्रतिशत सोलह होगा। तो चालीस का जो बच्चों इसमें आप निकाल कर भी लिख सकते हैं, चालीस का मान लेते हैं कि x प्रतिशत जो है वो सोलह होगा, तो आपको यहाँ पर आपको निकालना होगा x का मान। तो आप इसको इस प्रकार से कर सकते हैं, चालीस गुना एक्स बटा सौ बराबर सिक्सटीन, यानी कि x बराबर आपको लिखना होगा सोलह गुना एक सौ बटा चालीस। अब इसको काट देंगे, जीरो जीरो कट गया, चार चार सोलह हो गया, तो यहाँ बचा क्या, चार और ऊपर दस बचा, तो इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा चालीस, यानी कि सही उत्तर होगा विकल्प तीन, चालीस प्रतिशत। आगे बच्चों अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, पचास आमों के समूह में साठ प्रतिशत आम बिल्कुल पके हैं, तो पके हुए आमों की संख्या कितनी होगी। तो बच्चों इसे भी आप निकाल कर लिखेंगे, तो इसे आप इस प्रकार से निकालेंगे, पचास गुना साठ प्रतिशत यानी कि पचास गुना साठ बटा एक सौ, तो इसको जीरो जीरो काट दें, इस जीरो को काट दें, क्या क्या बचा, पाँच गुना छः बराबर कितना हो जाएगा? तीस, यानी कि तीस आम पके हुए हैं, यानी कि विकल्प तीन सही विकल्प है।
आगे बच्चों 19 नंबर का प्रश्न है, यदि x बराबर वन और y बराबर माइनस टू है तो x square plus y square का मान कितना होगा? तो बच्चों यहाँ पर हमको x के जगह में वन का प्रयोग करना है और y के जगह में माइनस टू का प्रयोग करना है। तो इसको प्रयोग करते हैं, x के जगह में वन का प्रयोग करेंगे तो यह हो जाएगा, यह हो गया वन स्क्वायर, और फिर y के जगह में माइनस टू का प्रयोग करेंगे तो हो गया माइनस टू स्क्वायर। अब इस दोनों को अगर हम सॉल्व करेंगे तो वन का स्क्वायर वन हो गया और प्लस माइनस टू का स्क्वायर हो गया फोर, दोनों को जोड़ देंगे तो हो गया फाइव, यानी कि इसका सही विकल्प हो गया विकल्प तीन। आगे बीस नंबर का प्रश्न है, बीस नंबर बीस नंबर में प्रश्न दिया गया है, सात के घन का इकाई अंक क्या होगा? तो अगर हम लोग सात को सात से गुना करें तो होगा फोर्टी नाइन, फिर इसको सात से गुना करें तो केवल हम लोग सात को नौ से गुना कर देंगे तो अंतिम अंक कितना हो जाएगा तीन, यानी कि इकाई अंक हो जाएगा तीन। तो यहाँ पर विकल्प तीन सही विकल्प है। तो इस प्रकार से इक्कीस नंबर का जो प्रश्न है उसे हम लोग देखते हैं। एक घड़ी का अंकित मूल्य दो हज़ार रुपया है, इस पर दस प्रतिशत बट्टा दिया जाता है, तो विक्रय मूल्य क्या होगा? तो बच्चों दो हज़ार का दस प्रतिशत अगर आप निकालेंगे, दो हज़ार का दस प्रतिशत हो जाएगा, देखें कि दो सौ रुपया। तो दो, दो सौ, दो हज़ार रुपया में दो सौ रुपया अगर कम दिया जाता है तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, दो हज़ार घटाओ दो सौ बराबर अट्ठारह सौ रुपया, यानी कि विकल्प चार सही विकल्प है। आगे बच्चों प्रश्न संख्या बाईस में है, पचहत्तर पैसे का दो रुपये से अनुपात कितना होगा? तो बच्चों पचहत्तर और नीचे दो रुपया यानी कि दो सौ पैसा, इसको पच्चीस से काट देंगे तो कितना प्राप्त होगा, तीन बटा आठ, यानी कि तीन अनुपात आठ। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है, विकल्प एक सही है। आगे बच्चों तेईस नंबर का प्रश्न देखते तो बच्चों तेईस नंबर में दिया गया है दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या होगी। तो बच्चों आपको याद रखना है कि किन्हीं दो परिमेय संख्या के बीच अनेकों अनगिनत परिमेय संख्या हो सकती है। तो इसमें विकल्प चार सही विकल्प है। चौबीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में कौन पाइथागोरस ट्रिक है? जैसा कि आप जानते हैं बच्चों, पाइथागोरस ट्रिक हमें बताता है कि कोई भी समकोण त्रिभुज में उसके जो सबसे बड़ी भुजा होती है जिसे हम कर्ण कहते हैं, उसका वर्ग अन्य दो शेष भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर अगर हम लोग जो विकल्प दिया गया है उसमें देखें तो एक नंबर का विकल्प में सबसे बड़ी भुजा है थ्री, तो three square is equal to one square plus two square होने चाहिए। तो हम देखें three square is equal to nine और one square is equal to one और two square is equal to four, तो इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, यानी कि पाँच, क्या पाँच नौ के बराबर है? नहीं, अतः यह विकल्प नहीं होगा। आगे हम लोग देखते हैं दो नंबर में जो दिया गया है उसे दो नंबर में दिया गया है विकल्प दो, तीन और चार, तो इसमें चार बड़ा है तो चार का जो स्क्वायर हो गया और बाकी टू स्क्वायर और प्लस थ्री स्क्वायर, तो इसे करके देख लेते हैं। ये हो गया सोलह और ये हो गया चार और ये हो गया नौ, तो ये हो गया चार और नौ को जोड़ेंगे तो हो जाएगा थर्टीन, तो थर्टीन जो है सोलह के बराबर नहीं है, तो ये विकल्प भी सही नहीं है। आगे बच्चों दिया गया है छः, आठ और दस, तो इसको देखते हैं तो बड़ा बड़ा भुजा जो है दस है, दस का स्क्वायर हो गया और इधर हो गया six square plus eight square, तो ये हो गया एक सौ और इधर हो गया थर्टी सिक्स और इधर हो गया सिक्सटी फोर, तो कितना हो गया थर्टी सिक्स और सिक्सटी फोर हंड्रेड हो गया, इधर भी हंड्रेड है, तो यह विकल्प जो है सही विकल्प है, यानी कि विकल्प तीन जो है सही विकल्प है। आगे बच्चों पच्चीस नंबर का प्रश्न दिया गया है, एक प्रेशर कुकर का अंकित मूल्य चार सौ पचास रुपया है और यह तीन सौ साठ रुपया में उपलब्ध है, तो बट्टे की राशि क्या होगी? तो बच्चों इसमें कितने रुपए की छूट मिल रही है? चार सौ पचास रुपये तो दाम है ही है ही, इसमें तीन सौ साठ रुपये इसको छूट छूट के बाद प्राप्त हो रहा है, तो हम लोग देखेंगे कि नब्बे रुपया जो है कम देना पड़ रहा है, यानी कि बट्टे की राशि हो गई नब्बे रुपया, यानी कि विकल्प तीन सही विकल्प है। आगे बच्चों छब्बीस नंबर का प्रश्न देखते हैं। तो बच्चों छब्बीस नंबर में दिया गया है यदि सोलह पेंसिल का मूल्य चौंसठ रुपया है तो एक सौ चौवालीस रुपये में कितने पेंसिल खरीदे जाएंगे? तो बच्चों सीधे प्रश्न है कि चौंसठ में जो है चौंसठ रुपया में आपको सोलह पेंसिल मिलते हैं और तो एक रुपया में कितना मिलेगा? सोलह बटा चौंसठ, और अतः एक सौ चौवालीस रुपया में कितना मिलेगा? सोलह बटा चौंसठ गुना एक सौ चौवालीस। तो आप इसको देखिए सोलह सोलह को चौंसठ से का, आप काट सकते हैं क्या? सोलह चौके चौंसठ, तो ये कट गया, और इसको आप एक सौ चौवालीस के साथ भी काट सकते हैं तो कितना हो जाएगा? छत्तीस, यानी कि छत्तीस पेंसिल जो है खरीदे जाएंगे, खरीदे जा पाएंगे, यानी कि विकल्प तीन सही विकल्प है। आगे बच्चों देखें कि प्रश्न है पैंतालीस व्यक्ति किसी काम को तेरह दिन में करते हैं, उसी काम को उनतालीस व्यक्ति कितने दिन में समाप्त करेंगे? तो बच्चों यह प्रश्न जो है बार-बार पूछा जाता है। आपको इसमें याद रखना है कि इसमें यह फॉर्मूला होता है कि व्यक्ति गुने दिन गुने समय। तो यहाँ पर समय तो है नहीं, इसलिए केवल व्यक्ति गुने दिन, यानी कि पैंतालीस, पैंतालीस गुना थर्टीन, और इसमें जो है बराबर भी आपको व्यक्ति गुने समय ही होगा, यानी कि व्यक्ति गुने दिन ही होगा। तो यहाँ पर व्यक्ति जो है उनतालीस दिया गया है, लेकिन दिनों की संख्या आपको निकालना होगा, तो इससे हम x मान लेते हैं। तो अब x is equal to क्या हो जाएंगे? पैंतालीस गुना तेरह बटा उनतालीस। तो इसको आप, इसको आप काट दें, तेरह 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 उनचालीस, और इसको काट दें तो पंद्रह, यानी कि व्यक्तियों की संख्या उनतालीस होने पर वह काम पंद्रह दिनों में समाप्त होंगे, यानी कि विकल्प चार सही विकल्प है। आगे हम लोग 28 नंबर का प्रश्न देख तो बच्चों 28 नंबर में प्रश्न दिया गया है, वर्ग के सभी बाह्य कोणों का योग कितना होता है। बच्चों आपको यह अच्छी तरह से याद रखना है कि कोई भी ज्यामितीय आकृति अगर दी हुई हो और उसके बाह्य कोणों का योग आपको ज्ञात करना हो तो उसके बाह्य कोणों का योग हमेशा 360 डिग्री होता है, अतः इसका उत्तर भी 360 डिग्री ही होगा। तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं 360 डिग्री जो है विकल्प एक में दिया गया है, यह सही विकल्प है। आगे बच्चों 29 नंबर का प्रश्न देख तो बच्चों 29 नंबर में दिया गया है 500 का 5 प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। तो क्या होगा, तो इसे कैसे ज्ञात करेंगे आप? जैसे कि आप जानते हैं साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको पता होगा। साधारण ब्याज का फॉर्मूला ऐसा S I is equal to P into R into T बटा हंड्रेड। यहाँ पी क्या है, मूलधन है, आर क्या है, दर है, और टी जो है समय है। तो इस पर आपको सभी पता है, यहाँ पर पी जो है कितना है, पाँच सौ रुपया है, पाँच सौ, और फिर कितना है, आर जो है यहाँ पाँच सौ हो गया, और आर हो गया पाँच, और दो हो गया वर्ष यानी कि समय बटा एक सौ। यही आपको ज्ञात करना है, इसको काट देंगे तो यहाँ हो गया पाँच, तो ऊपर कितना बच गया, पाँच गुना पाँच गुना दो, यानी कि पाँच पच्चीस पच्चीस और दो पच्चीस और दो पचास हो गया, यानी कि विकल्प तीन इसका सही विकल्प है। आगे बच्चों यहाँ पर तीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन टू डी आकृति है। तो जैसा कि यहाँ पर दिया गया है घनाभ, तो बच्चों आप घनाभ तो देखे हैं कि इस प्रकार से माचिस का बॉक्स आप देखे होंगे, इस यह जो है घनाभ है, यह इसमें आपको लंबाई चौड़ाई ऊंचाई यह तीनों होती है, तो यह जो है टू डी आकृति नहीं है। यह कैसी आकृति है, थ्री डी आकृति है, त्रिबिंबीय आकृति है। जबकि आयत दिया गया है दूसरा विकल्प में, इसमें केवल लंबाई और चौड़ाई है, बाकी शेष जो विकल्प है सभी में लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई है, इसलिए इसमें जो है विकल्प दो सही विकल्प है। आगे बच्चों इकतीस नंबर का प्रश्न है। बच्चों इकतीस नंबर में दिया गया है निम्नलिखित में कौन आयलर सूत्र है। तो बच्चों आयलर सूत्र आपको याद ही होगा, इसमें जो है आयलर सूत्र होता है F plus V is equal to E plus two, यानी कि विकल्प एक सही विकल्प है। आगे बच्चों बत्तीस नंबर का जो प्रश्न है वह है एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके विकर्ण की लंबाई क्रमशः 24 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर हो। तो इसका हम लोग कैसे हल करेंगे?
तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर दिया गया है कि सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। यहाँ विकर्ण, दो विकर्ण दिए गए हैं, 24 और 10 सेंटीमीटर। तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला जैसे कि आपको याद ही होगा, वह होता है एक बटा दो गुना डी वन, अर्थात पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण। तो यहाँ एक बटा दो पहला विकर्ण है 24 और दूसरा विकर्ण है 10। अब इसको आप काट सकते हैं, 24 को जो है दो से काट देंगे तो 12 होगा, तो कितना बच गया, 12 गुने 10, यानी कि इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा 120, यानी कि 120 सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः इसमें विकल्प चार जो है वह सही विकल्प है। आगे हम लोग देखते हैं तैंतीस नंबर का प्रकार है, यदि किसी समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाएं क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई आठ सेंटी, पाँच सेंटीमीटर हो तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। तो यहाँ पर हमें याद रखना है कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो है वह होता है एक बटा दो और गुना ऊंचाई और ब्रैकेट दोनों समांतर भुजा जो है उसका योगफल। यानी कि यदि हम मान लें कि एक समांतर भुजा ए और दूसरा बी है तो ए प्लस बी, तो यहाँ पर एक बटा दो, यहाँ पर ऊंचाई कितना है पाँच सेंटीमीटर है और दोनों भुजा का योग कर देते हैं छः जोड़ आठ, तो यहाँ पर कितना लिख सकते हैं एक बटा दो गुना पाँच और गुना चौदह, तो चौदह को दो से काट देंगे तो सात हो गया, पाँच को सात से गुना कर देंगे तो पैंतीस हो गया, यानी कि पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका सही विकल्प है। आगे बच्चों देखते हैं चौंतीस नंबर का प्रश्न। तो बच्चों चौंतीस नंबर में प्रश्न दिया गया है घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। तो इसको आप लोग जानते तो बच्चों घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स एल स्क्वायर, अर्थात छः गुने उसके भुजा का स्क्वायर। तो ये इसका सही विकल्प गया विकल्प दो। आगे पैंतीस नंबर का प्रश्न। तो बच्चों पैंतीस नंबर में प्रश्न दिया गया है एक बेलन की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर तथा ऊंचाई दस सेंटीमीटर है, तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो यहाँ पर हम लोग को वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है किसका, बेलन। तो बच्चों हम लोग बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला जानते हैं, कितना होता है टू पाई आर एच, यानी कि यहाँ पर पाई का वैल्यू अगर हम लोग बाईस बटा सात रख दें और आर जो है हमारे पास कितना है, आर है चौदह और दस सेंटीमीटर इसका ऊंचाई है। अब हम इस सात को चौदह से काट देंगे तो सात दूनी चौदह, अब क्या क्या बच गया, दो गुना बाईस गुना दो गुना दस, इसे अगर हम गुना कर देंगे तो हमें प्राप्त होता है आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि विकल्प तीन सही विकल्प है। आगे हम लोग छत्तीस नंबर का प्रश्न देखते हैं।
तो आगे 36 नंबर में जो प्रश्न है वह है, यदि घन की एक भुजा 8 सेंटीमीटर है तो घन का आयतन ज्ञात कीजिए। तो बच्चों जैसा कि आप जानते हैं घन का आयतन बराबर होता है भुजा क्यूब, यानी कि एक भुजा जो दिया गया है उसको आपको क्यूब निकालना है। तो कितना भुजा देंगे, आठ। तो आठ का, आठ को तीन बार आपको गुना कर देना है। तो आठ को अगर तीन बार आप गुना करेंगे तो आपको मिलेगा 512, यानी कि विकल्प दो सही विकल्प है। आगे बच्चों सैंतीस नंबर का प्रश्न है, यदि बेलन की त्रिज्या की त्रिज्या और ऊंचाई क्रमशः सात सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन ज्ञात करें। आपको बच्चों यहाँ पर ध्यान रखना है, जहाँ पर आपको आयतन ज्ञात करना होगा वहाँ पर उसे आप अगर सेंटीमीटर में दिया गया है तो उसे सेंटीमीटर क्यूब लिखेंगे, अगर क्षेत्रफल होगा तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिखेंगे। ये इस अंतर को आपको याद रखना होगा। तो यहाँ पर आपको बेलन की त्रिज्या और ऊंचाई दोनों दिया गया है और आयतन ज्ञात करना है। तो जैसा कि आप जानते हैं बेलन का आयतन का फॉर्मूला होता है। तो बच्चों जैसा कि आप जानते हैं इसका फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पर आपको पाई का वैल्यू बाईस बटा सात बैठाना है और यहाँ पर आर जो है दिया गया है, कितना दिया गया है आर आपको देखिए सात सेंटीमीटर दिया गया है, यानी कि सात स्क्वायर यानी कि सात गुना सात आप लिख सकते हैं। और ऊंचाई जो है दस दिया गया है, तो ये सात को एक सात को एक सात से काट देंगे तो बचेगा आपको ऊपर बाईस गुना सात गुना दस। अगर आप इसको गुना करते हैं तो आपको कितना प्राप्त होता है, आपको प्राप्त होता है 1540 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि विकल्प एक सही विकल्प है। आगे हम लोग अड़तीस नंबर का प्रश्न देखते हैं। तो बच्चों यहाँ पर दिया गया है घनाभ का आयतन ज्ञात कीजिए यदि घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः छः मीटर, तीन मीटर और तीन मीटर है। तो यहाँ पर हम लोग इसे किस प्रकार से ज्ञात करेंगे घनाभ। तो बच्चों यहाँ पर ऊंचाई जो है यहाँ पर छूटा हुआ है, ऊंचाई दो, दो सेंटीमीटर, दो मीटर होंगे। तो यहाँ पर आपको नोट कर लेना है, यहाँ पर किसी कारण से दो मीटर नहीं लिखा गया है, तो उसे आप ज्ञात कर लेंगे। कैसे इसे ज्ञात करना है हम देखेंगे। तो बच्चों यह घनाभ का जो आयतन है इसे इस प्रकार से निकाला जाता है, लंबाई गुने चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो यहाँ पर लंबाई छः मीटर है और चौड़ाई जो है वो तीन मीटर है और ऊंचाई जो यहाँ दिख नहीं रहा है वो दो मीटर है। तो आप इसको गुना कर दें, छः और तीन अट्ठारह, अठारह और दो छत्तीस, यानी कि छत्तीस मीटर क्यूब इसका सही विकल्प है। तो इसमें हो जाएगा विकल्प दो सही उत्तर है। आगे बच्चों थर्टी नाइन नंबर में प्रश्न है, घन में कुल कितने किनारे होते हैं। तो बच्चों जैसा कि आप घन के बारे में जानते हैं, तो बच्चों, यह जो है आप लूडो का जो पासा है उसे आप देखे होंगे, वह इस प्रकार से होता है। और आप इसके किनारों को अगर गिने, सभी किनारों को अगर गिने, इधर इधर सभी को गिने, तो आपको प्राप्त होगा कुल बारह किनारा, यानी कि विकल्प तीन इसका सही विकल्प है। आगे बच्चों एक महत्वपूर्ण प्रश्न दिया गया है, इसे आप समझ लें। चार का मिलान चिन्ह ज्ञात करें। मिलान चिन्ह के बारे में आप अच्छी तरह से याद रख लें। एक का मिलान चिन्ह होता है एक, इस प्रकार से एक दाग। दो का मिलान चिन्ह होता है इस प्रकार से दो दाग। तीन का मिलान चिन्ह होता है इस प्रकार से तीन दाग। लेकिन चा, और चार का मिलान चिन्ह होता है इस प्रकार से चार दाग। और यदि पाँच दिया हो तो इस प्रकार से चार दाग देने के बाद इसे काटा जाता है, इस प्रकार से काटा जाता है। और इसके आगे यदि लिखना हो तो इसके बाद फिर पाँच के बाद फिर एक दाग दे देंगे तो ये हो जाएगा छः। इस प्रकार से इसे किया जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको एक कंफ्यूजन हो सकता है इस, इसमें और इसमें। तो यह जो दो नंबर विकल्प है यह रोमन में लिखा गया है, जबकि आपको मिलान चिन्ह पूछा गया है, यानी कि विकल्प एक इसका सही विकल्प है, इसे हमें याद रखना है। विकल्प एक सही विकल्प है। आगे बच्चों वर्ग अंतराल 30 और 40 का वर्ग चिन्ह ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो वर्ग चिन्ह कैसे ज्ञात करते हैं हम लोग को पता होगा कि दो जो उच्च सीमा है और निम्न सीमा है उसके जोड़कर उसे दो से भाग देते हैं। तो यहाँ पर उच्च सीमा है 30 और निम्न सीमा, यहाँ पर निम्न सीमा है 30 और उच्च सीमा है 40, इसको दोनों को जोड़ देंगे और दो से भाग देंगे। तो दोनों को जोड़ने पर होता है सत्तर बटा दो, इसको काट देंगे तो हो जाएगा पैंतीस, यानी कि इसमें विकल्प चार सही विकल्प है। आगे बच्चों बयालीस नंबर का प्रश्न है। बयालीस नंबर में दिया गया है वर्ग अंतराल 20 से 30 की माप क्या होगी। तो बच्चों 20 से 30 इसके दोनों के बीच में कितना अंतर है, 10, यानी कि विकल्प एक सही विकल्प है। आगे बच्चों 43 नंबर में प्रश्न दिया गया है आंकड़ों के सबसे बड़े और सबसे छोटे प्रेक्षणों के अंतर को क्या कहते हैं। तो बच्चों इसे परिसर कहा जाता है। तो देखते हैं कितने नंबर में इसका सही विकल्प। तो बच्चों इसके चार नंबर में यह विकल्प दिया गया है परिसर। आगे बच्चों चौवालीस नंबर का प्रश्न है वृत्त आलेख का दूसरा नाम क्या होता है। तो बच्चों वृत्त आलेख का जो है दूसरा नाम पाई चार्ट होता है, इसे हमें याद रखना है। आगे बच्चों दिया गया पैंतालीस नंबर में दो सिक्कों को एक साथ उछालने से हमें कुल कितना परिणाम प्राप्त होगा। तो बच्चों अगर दो सिक्के को आप एक साथ उछालते जाएंगे तो आपको अधिकतम विकल्प जो है वो प्राप्त होगा चार। तो यहाँ पर विकल्प एक सही विकल्प है। आगे बच्चों छियालीस नंबर का प्रश्न देख, तो बच्चों छियालीस नंबर में दिया गया है, जब एक पासे को फेंका जाता है तो उसके सतह पर एक सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी? तो बच्चों इसकी प्रायिकता एक बटा दो ही हो सकती है, ठीक है। एक पासे को अगर आप फेंकेंगे तो उसमें सम संख्या और विषम संख्या दोनों होती है, तो एक बटा दो ही इसका संभावना है, यानी कि विकल्प तीन सही उत्तर है। आगे बच्चों सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, एक थैले में चार नीली, दो हरी एवं पांच काली गेंदें हैं। थैले के अंदर बिना देखे एक गेंद निकाली जाती है। इस, इससे निकली हुई गेंद, इसकी कितने संभावना होगी कि इसमें निकली हुई गेंद पीली होगी? तो इसमें क्या दिया गया है, इस गेंद निकाली जाती है, इसकी क्या प्रायिकता होगी कि निकाली गई गेंद पीली होगी? तो देखते हैं इस, इसमें क्या संभावना है। तो बच्चों यहाँ पर प्रश्न अगर आप अच्छी तरह से देखें तो क्या यहाँ पर आपको पीली गेंद के बारे में दिखाया गया है? पीली गेंद कहीं लिखा गया है? नहीं, यानी कि इसकी, इसकी जो है प्रायिकता शून्य होगी। तो विकल्प एक सही विकल्प है। आगे बच्चों 48 नंबर में दिया गया मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होगा? तो इसे अच्छी तरह से हम लोग समझ लें। तो बच्चों अगर आप ग्राफ पेपर में काम किए हो तो आप देखेंगे कि इस प्रकार से यहाँ पर इसे एक्स एक्सिस कर सकते हैं, इसे वाई एक्सिस लिखते हैं, और यहाँ से यह शुरू होता है, यहाँ पर बिंदु ज़ीरो और ज़ीरो, यानी कि वाई की तरफ भी यह ज़ीरो है और एक्स की तरफ भी यह ज़ीरो है, तो दोनों ही जो है वह ज़ीरो ज़ीरो है, यानी कि मूल बिंदु को ज़ीरो ज़ीरो निर्देशांक मान सकते हैं। 49 में दिया गया है बिंदु माइनस तीन और माइनस चार किस चतुर्थांश में होगा? तो बच्चों अगर हम ग्राफ पेपर में इस प्रकार से बनाएं और इसे इस प्रकार से लिखें एक्स वाई और इसे मान लें एक्स वन और इसे वाई वन, तो हम देखते हैं कि ये जो एक्स है इधर जितने भी संख्या होते हैं वो धनात्मक होते हैं, इधर ऊपर वाई की तरफ जितनी संख्या होते हैं वो भी धनात्मक होते हैं, इधर एक्स वन की तरफ जितने भी संख्या होते हैं वो ऋणात्मक होते हैं और वाई वन की तरफ जितने संख्या होते हैं वो भी ऋणात्मक होते हैं। यानी कि यहाँ पर जो संख्या दिया गया है वो दिया गया है माइनस तीन और माइनस चार। यह है पहला चतुर्थांश, यह दूसरा चतुर्थांश है, यह पहला चतुर्थांश है, यह दूसरा है, यह तीसरा है और यह चौथा है। तो यहाँ पर चौथे में जो है दोनों ही यहाँ पर ऋणात्मक होंगे, जबकि पहला में दोनों धनात्मक होंगे, दूसरे में जो एक्स वन है वह ऋणात्मक और वाई जो है वो धनात्मक होंगे, और जो चौथा है उसमें वाई जो है वो ऋणात्मक होंगे जबकि एक्स धनात्मक होंगे। लेकिन यहाँ पर जो है माइनस तीन और माइनस चार दोनों ही एक्स वन और वाई वन दोनों ही जो है माइनस दिया गया है, और यह कौन से चतुर्थांश में है? तीसरे चतुर्थांश में, यानी कि तृतीय हो जाएगा, यानी कि विकल्प तीन इसका सही विकल्प है। और हम लोग देखते हैं अंतिम प्रश्न।
तो बच्चों, यहाँ पर प्रश्न जो दिया गया है ए, इस प्रकार से आप ग्राफ में देख सकते हैं। ए एक बिंदु ए है जिसमें वह बिंदु है दो और माइनस पाँच, अर्थात दो जो धनात्मक है और माइनस पाँच यानी कि यह ऋणात्मक है। यानी कि आपको यह किस तरफ से हो, किस तरफ होगा, यानी कि यहाँ पर इधर आप जाएंगे ऊपर की ओर तो यह धनात्मक है, जबकि इस तरफ में जो है वो ऋणात्मक है। तो यह हमें नहीं जानना है, तो आप जानते ही हैं। इसमें जो पहली पहला है वो एक्स एक्सिस वाला है। एक्स एक्सिस इसे हम कहते हैं, जिसे भुज कहा जाता है, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है, भुज। जबकि वाई एक्सिस की तरफ जो जाता है उसे कहा जाता है कोटि। तो यहाँ पर दो जो है वो भुज है, जबकि माइनस पाँच यह जो है इसे हम कोटि कहते हैं। यानी कि यहाँ पर कोटि कौन सा है, माइनस पाँच। विकल्प दो जो है इसका सही विकल्प है। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोगों ने गणित मॉडल प्रश्न के उत्तर को जाना। यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को अवश्य ही लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। साथ ही बच्चों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी प्रकार के शैक्षणिक वीडियो प्राप्त हो सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बच्चों आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।